नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि dolonac pc tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, dolonac pc tablet को कैसे लेना चाहिए और dolonac pc tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि dolonac pc tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। डोलोनेक पीसी एक ब्रांड नेम है। dolonac pc tablet के अंदर तीन दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। dolonac pc tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन डाइक्लोफिनेक, क्लोरजोक्साजोन और पैरासिटामोल होता है। डाइक्लोफिनेक शरीर में दर्द और सूजन को कम करता है और क्लोरजोक्साजोन शरीर की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है और शरीर की मांसपेशियों की जकड़न और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है और पैरासिटामोल शरीर में बुखार व दर्द को कम करता है। dolonac pc tablet का उपयोग शरीर की मांसपेशियों में दर्द होने पर, शरीर की हड्डियों व शरीर के जोड़ों में दर्द होने पर dolonac pc tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा dolonac pc tablet का उपयोग सिरदर्द होने पर, दांतों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आदि कंडीशंस में भी dolonac pc tablet का उपयोग किया जाता है। महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान दर्द से राहत पाने के लिए भी dolonac pc tablet का उपयोग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में dolonac pc tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में dolonac pc tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक dolonac pc tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि dolonac pc tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। dolonac pc tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर dolonac pc tablet को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं। dolonac pc tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको dolonac pc tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि dolonac pc tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर dolonac pc tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना dolonac pc tablet को नहीं लेना चाहिए। dolonac pc tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में dolonac pc tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए dolonac pc tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका dolonac pc tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।